नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। पंचक पाँच दिनों तक रहते हैं। चंद्रमा जब धनिष्ठा, शतभिषा, पूर्वाभाद्रपद, उत्तराभाद्रपद और रेवती नक्षत्र में गोचर करते हैं तो उसे पंचक कहा जाता है। चंद्रमा कुंभ और मीन राशि में गोचर करते हैं तो पंचक की स्थिति बनती है। पंचक को भदवा के नाम से भी जाना जाता है। पंचकों के दौरान लकड़ी इकट्ठा करना और खरीदने की मनाही होती है। इसके अलावा मकान में छत डलवाना, दाह संस्कार करना, पलंग या चारपाई बनाना और दक्षिण दिशा की यात्रा करना अशुभ माना जाता है। ऐसा करने से पंचक दोष लगता है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2024 में panchak kaal kab she kab tak रहेगा, दिन दिनांक व समय क्या रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी panchak kaal की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। June 2024 में panchak kaal का आरंभ होगा 29 मई 2024 दिन बुधवार को रात के आठ बजकर छह मिनट पर और अंत होगा 2 June 2024 दिन रविवार को रात के एक बजकर चालीस मिनट पर। इसके पश्चात पंचक का आरंभ होगा 25 June 2024 दिन मंगलवार को रात के एक बजकर उनचास मिनट पर और अंत होगा 30 June 2024 दिन रविवार को सुबह सात बजकर चौंतीस मिनट पर। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।